पुरानी दिल्ली का मशहूर नहारी बल्ली मरान नहारी रेस्टोरेंट अब आपके शहर मुम्ब्रा में। आपको दिल्ली जाने की अब ज़रूरत नहीं, जहां आपको मिलेगा बल्ली मरान स्पेशल थाल, बोंग नहारी, मटन नहारी, बफपाया, मटन भेजा तड़का नहारी, दिल्ली की डेग मटन चाप मसाले के साथ आपका पसंदीदा रोटी नान, लवासा नान, तंदूरी रोटी और कुलचा भी मिलेगा। हर एक स्वाद हमारी कहानी का हिस्सा है। बल्ली मरान नहारी रेस्टोरेंट जो अब आपके शहर मुम्ब्रा में। बेमिसाल स्वाद के साथ दिल को छू जाने वाला जो आपको हमेशा याद रहे। बेहतरीन सर्विस के साथ बल्ली मरान नहारी रेस्टोरेंट से आप घर बैठे फ्री ऑर्डर कर सकते हैं। मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. उल्हासनगर में बहन की रक्षा करने गए भाई पर जानलेवा हमला किया गया है। मामला उल्हासनगर का है, जहां पकड़ा लड़की का हाथ और लड़की के भाई जब हिफाजत करने के लिए पहुंचा तो सात से आठ लड़कों ने मिलकर भाई पर जानलेवा हमला कर दिया और जेब में रखे करीब दस हज़ार रुपये भी लूट लिए। रात के समय रहीम अब्दुल शेख मठ मंदिर स्थित एक दुकान से खरीदारी कर अपनी मां, बहन और भाई के साथ वापस लौट रहा था और तभी वहां पर एक लड़के ने रहीम की बहन का हाथ पकड़ा। जब रहीम ने उस लड़के को रोकना चाहा तो उसने रहीम को गालियां देकर मारना शुरू कर दिया। इतना ही नहीं, अपने साथीदारों को भी बुलाकर रहीम पर पत्थर से हमला कर दिया और उसके जेब में रखे दस हज़ार रुपये लेकर वहां से ये लोग भाग गए। इस हमले में रहीम का जबड़ा और नाक की हड्डी और दांतों पर गंभीर रूप से घाव पहुंचे हैं, जिस कारण उसको इलाज के लिए मध्यवर्ती अस्पताल में भर्ती कराया गया है। लेकिन चेहरे पर गंभीर चोट आने की वजह से रहीम को आगे के इलाज के लिए उसे कलवा के छत्रपति शिवाजी महाराज हॉस्पिटल भेजा गया है और फिलहाल पुलिस स्टेशन में रहीम की शिकायत पर हमलावरों के खिलाफ मामला दर्ज करने की प्रक्रिया की जा रही है।
मैं और मेरे दो लड़के और मेरी बड़ी लड़की हम लोग शॉपिंग करके निकल रहे थे, तो एक दो लड़के वहाँ खड़े थे। उसने उसमें से एक लड़का ना मेरी लड़की को हाथ लगाया, तो मेरे लड़के ने देखा तो वो बोला ऐसा क्यों हाथ लगाया भाई, सॉरी बोल और बात ख़त्म कर। तो वो लड़के लोग बोले, गाली देने लगे माँ बहन की, और वो और लड़के बुलाए फ़ोन करके, और दस आठ दस से आठ आठ या दस लड़के आए वहाँ पे और मेरे लड़के को दोनों को मारे और बड़े वाले को बहुत ज़्यादा मारे।
किस चीज़ से मारे, कितने लोग थे?
आठ से दस लोग थे, सब मिलके मारे एक साथ में।
कब की घटना है, कहाँ हुई थी ये घटना?
ये साढ़े नौ दस के बीच की घटना है, दूध नाके और मठ मंदिर के बीच की घटना है ये।